जमुकश्मीर हुकूमत ने बड़ा फैसला लिया है जमू से आप इंटरस्टेट बसे चल सकेंगी कोरोना के बढ़ते वारिस के वक यह इंटरस्टेट बसे रोग दी गई थी जो अब शुरू कर दी गई है बस सब इस इंटरस्टेट बसे ना चलने से जमु में टोरिज्म बंद हो गया था पूरी तरह से और इंटरस्टेट बसे सिर्फ जमुकश्मीर एसा टीसी की ही चलेंगी प्राइवेट बसे अभी इस रूट पर नहीं चलाई जाएगी बड़ा अबड़ेट इस वसका आपको बता रहे हैं जमुकश्मीर उकूमत ने बड़ा पैसला लेते हुए एलान किया है कि जमु से अब इंटरस्टेट बसे चल सकेंगी आपको बता दे कि कोरोना वारस के बढ़ते खैर के वक्त ये बस सर्विस रोग दी गई थी इंटरस्टेट बसे न चलने से जमु में टूरिज्म बंद हो गया था और आपको भी बता दे कि इंटरस्टेट बसें सिर्फ जमुकश्मीर S.R.T.C. की ही चलेंगी प्राइवेट बसें अभी नहीं चलेंगी और हमारे साथ इस खबर पर हमारे नुमाएंदे जितिंदर नूरा बने हुएं तमाम तफसिलात के साथ जितिंदर बड़ा वैसला लिया है जमुर कश्मीर होकुमत ने जमु से अब इंटर स्टेट बसें चल पाएंगी और टॉरिज्म जो रुका हुआ था अभी जो बंद पढ़ गया था इन बसें के नहीं की वज़े से वह फिर से गुलजार हो जाएगा हाला कि इस वीच एक शर्त यह भी है कि प्राइवीट बसे नहीं चलेंगी क्या तफसिलात है आपके पाद ज़िफिए मेसरा पाद के लहार कि लिए खहा जातर psychology कोटिकर साइला जातर था बहुत बसेंगी केई-खहिदा बसें चलेंगी तो यानि अब पूरी रियासत में ये इंटर स्टेट बस चल पाएंगी इसका मतलब टूरिज्म के हवाले से देखें जितने तो ये एक बड़ा फैसला है और वहीं मकामी लोगों को भी जाहिर सी बात है बड़े पैमाने पर पर परिशानिया पेश आ रही होंगी तो इस हवाले से कितना बड़ा फैसला है ये बड़ा फैसले की बात करें से बहुत बहुत बड़ा फैसला है कि अगर तूरिस्ट की बात करें तो जो जम्मू के लोग तूरिस्ट पर डपर ड़ते हैं व हैं बड़ार जो हैं पहां पर टूरिस्स आत है मंदरों में घुंते हैं जर्ब जातरा बेजाता हैं वहां पर आमी पर पढ सें जो इंट्रोबसे में चलेंगे, उनके लिए मास्ट, संट्राइजर और सोशल डैंसिंग रखना जूरी होगा, यह चीज़ रहेंगी, तो अर्टे टूरिस्ट को ब्रावा मिल सकता है, क्योंकि देखा जाए तो पर वीड के दूसरी लायर की बात की जारी है, इसको सब्कुल म सब्सक्राइजर जो गोर्मिल की है, कहीं नके रूस्ट तूरिस्ट जमू में आतके, तो लोग जमू में जब फसी होए, जब आप दूसरी चेटों सब्सक्राइब होए, वो एक दफने घरों को जार सकें, जी. शुक्रिया आपका जितने रुमार साथ जुदने के लिए साहम खबर पर, बहुत बहुत बाइब हो.